नमस्कार, आप देख रहे हैं CNEWS BHARAT और मैं हूं आपके साथ प्रिया श्रीवास्तव। खबर लखनऊ से है। धर्मा प्रोडक्शंस और लियो मीडिया कलेक्टिव के सहयोग से अमेजॉन प्राइम द्वारा प्रस्तुत comedy drama film bad news को लेकर फैंस और दर्शकों के बीच काफी उत्साह बढ़ता जा रहा है। वहीं दूसरी ओर इसके प्रमोशन का सिलसिला भी खूब चल रहा है। इस कॉमेडी ड्रामा फिल्म को प्रमोट करने के लिए इसके मुख्य कलाकार vicky kaushal और एमी विर्क नवाबों के शहर लखनऊ पहुंचे। आनंद तिवारी के निर्देशन में बनी इस फिल्म में vicky kaushal, तृप्ति डिमरी और एमी विर्क एकदम नए अंदाज में नजर आने वाले हैं। ये फिल्म 19 जुलाई यानी आज देश भर में रिलीज हो गई है। फिल्म के प्रमोशन को लेकर दोनों कलाकारों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में भाग लिया, जहां उन्होंने फिल्म, अपने किरदार और इसको लेकर अपने अनुभवों के बारे में पत्रकारों से खास बातचीत करते हुए खूब मौज मस्ती की और एक दूसरे के साथ काम करने के अपने अनुभव को भी साझा किया। vicky kaushal ने बताया कि अभी तक जितनी भी फिल्में उन्होंने की है, बैड न्यूज काफी अलग है। उन्होंने कहा कि कॉमेडी करने का इस फिल्म में मौका मिला है। हालांकि कॉमेडी करना इतना आसान नहीं है, फिर भी vicky kaushal ने इसे स्वीकार करते हुए अपने आप को थोड़ा चेंज करने की कोशिश करी है। वहीं पंजाबी एक्टर एमी विर्क ने कहा कि मुझे उम्मीद है नए कॉन्सेप्ट पर बनी ये फिल्म दर्शकों को जरूर गुदगुदाएगी और पसंद आएगी। एमी ने कहा कि किसी फिल्म की कहानी ही उसे लोकप्रियता दिलाती है और इस फिल्म को भी इसकी कहानी ही हिट बनाएगी। इस फिल्म के लिए पूरी टीम ने खूब मेहनत की है। बता दें कि बैड न्यूज की कहानी एक ऐसी लड़की की है जो एक रेयर मेडिकल कंडीशन का शिकार हो जाती है। इस कंडीशन की वजह से उसकी कोख में पल रहा बच्चा एक नहीं बल्कि दो अलग-अलग लड़कों का होता है। अब बच्चे का असली पिता कौन है, इस सवाल पर लड़ाई शुरू होती है और डॉक्टर बताते हैं कि दोनों ही लड़के बच्चे के पिता हैं। इसके बाद एमी विर्क और vicky kaushal में झगड़ा शुरू हो जाता है और तृप्ति डिमरी ये सोचने लगती हैं कि अगर चुनना ही है तो दोनों को ये साबित करना होगा कि आखिर बेहतर पिता कौन बनने के काबिल है। फिल्म तीनों कलाकारों के इर्द-गिर्द घूमती है और मजेदार ट्विस्ट सामने आते रहते हैं। लखनऊ से cnews संवाददाता दीपक की रिपोर्ट। देखा जाए तो vicky kaushal के तौबा तौबा गाने में अपने डांस मूव से उन्होंने सबका ध्यान अपनी ओर खींचा और ये दर्शकों को काफी पसंद आ रहा है। इसके साथ ही फिल्म का नया गाना मेरे महबूब मेरे सनम रिलीज किया जा चुका है, जो आपको शाहरुख खान की याद जरूर दिलाएगा। इस गाने में तीनों स्टार्स नजर आ रहे हैं। ये गाना शाहरुख की फिल्म डुप्लीकेट के गाने मेरे महबूब मेरे सनम का रिक्रिएशन है। अब ये फिल्म दर्शकों को कितना पसंद आती है ये तो फिल्म का कलेक्शन ही बताएगा। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों के लिए बने रहिए आप CNEWS BHARat के साथ।